आज के इस वीडियो में अपन सीखेंगे कि simple conical projection with one standard parallel या फिर एक मानक अक्षांश वाला साधारण शंकु प्रक्षेप किस तरह से बनाते हैं। तो अब इसके लिए ध्यान से देखो, अपने को साधारण शंकु प्रक्षेप बनाने के लिए कुछ इस तरह से अपने को वैल्यूज़ दी होगी। इसने बोला है कि निम्नलिखित विवरण के आधार पर एक मानक अक्षांश वाला साधारण शंकु प्रक्षेप बनाइए। सबसे पहली बात, ये मानक अक्षांश क्या होता है? मानक अक्षांश वो अक्षांश होता है जिसके ऊपर जो शंकु के रूप के रूप में अपन जो कागज़ उस ग्लोब के ऊपर लगाते हैं और वो जिस अक्षांश को छूता है वो अक्षांश होता है मानक अक्षांश। तो इसके अंदर अपने को मानक अक्षांश की वैल्यू दी है पैंतालीस डिग्री उत्तर। अपने को मापनी दे रखी है, मापनी की निरूपक भिन्न दे रखी है, अपने को विस्तार दे रखा है, इसके अक्षांश और देशांतर ये दोनों विस्तार दे रखा है और इसका अंतराल दे रखा है। तो इसका अपने को शंकु प्रक्षेप बनाने के लिए पहले अपने को आर की वैल्यू निकालनी होती है। अपन ने लास्ट वीडियो के अंदर देखा था आर की वैल्यू कैसे निकालते हैं कि पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास, तो पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास क्या होता है six three five triple zero triple zero बटे के अंदर क्या आता है निरूपक भिन्न का हर। तो ये जो होती है इसको बोलते हैं निरूपक भिन्न, ठीक है। तो इसका हर क्या हो गया एक दो पाँच ट्रिपल ज़ीरो ट्रिपल ज़ीरो, तो ज़ीरो सारे ज़ीरो कैंसिल हो जाएंगे। इसके अंदर जब इसका भाग देंगे तो इसका उत्तर आएगा पाँच पॉइंट ज़ीरो आठ सेंटीमीटर। इसी के साथ अपना कैलकुलेशन वाला काम ख़त्म हो जाता है। अब इसी कैलकुलेशन के आधार के ऊपर अपन जो अपना शंकु प्रक्षेप बना रहे होंगे। अब अपने पास जो ये आर की वैल्यू आई है इसी के आधार पर अपना शंकु प्रक्षेप बन रहा होगा। तो सबसे पहले अपने को जितनी आर की वैल्यू आई है पाँच पॉइंट ज़ीरो आठ सेंटीमीटर, उतना अपने को प्रकार खोल लेना है। तो ये प्रकार की चाप में मैंने पाँच पॉइंट ज़ीरो आठ सेंटीमीटर, ज़ीरो आठ यानी पाँच पॉइंट एक सेंटीमीटर से जस्ट कम, तो ये जो एक वाली लाइन है इनसे भी थोड़ा सा पहले तक का ये खोल लिया है और मैं को क्या करना है, एक चाप लगा देनी है। अब पाँच पॉइंट ज़ीरो आठ सेंटीमीटर का कंपास खोल के एक चाप काट दूंगी। चाप काटने के बाद में एक तो मेरे को इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है और ये कितने की है पाँच पॉइंट ज़ीरो आठ सेंटीमीटर की, और एक मुझे अब खड़ी लाइन ड्रॉ करनी है। ये जो खड़ी लाइन होगी ये नाइन्टी डिग्री पे होनी चाहिए, यानी एकदम स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए। और ये कोई बिना मेज़र की ड्रॉ करनी है, ऐसा नहीं कि मेज़र करके ड्रॉ करना है, इसको बिना मेज़र की आप लंबी ड्रॉ कर दीजिएगा। और ये वाली जो चाप है इसको कंप्लीट इससे मिला देना है, ठीक है। ऐसा करने के बाद में अपने को यहाँ पर अंतराल दिया है पंद्रह डिग्री, तो चांदे की सहायता से अब अपने को इसके अंदर पंद्रह डिग्री का कोण बनाना है। तो इसको सही से रख के यहाँ पर मेरा पंद्रह डिग्री आ रहा है, मैं पंद्रह डिग्री के कोण पर एक लाइन ड्रॉ करूँगी जो इस पॉइंट से चाप तक जाएगा। ठीक है, मैं इस पॉइंट को नाम ओ दे देती हूँ, इसको बी, इसको डी नाम दे देते हैं। फिर अपने को मानक अक्षांश दिया है, अब अपन मानक अक्षांश की रेखा बनाएंगे। मानक अक्षांश दिया है 45 डिग्री, तो फिर चांदे की सहायता से अपन 45 डिग्री का एक और कोण बनाएंगे। तो चांदे को एकदम सही रख के अपने को 45 डिग्री का कोण बनाना है। तो यहाँ पे मेरा 45 डिग्री का कोण बनेगा, तो मैं फिर से एक ओ बिंदु से चाप तक की लाइन ड्रॉ कर दूंगी। इसके अंदर ये जो अपना 15 डिग्री है ये काई चीज़ का है, ये अपना अंतराल की वजह से बनाया है। और ये जो 45 डिग्री का कोण बनाया है ये किसकी वजह से बनाया है, मानक अक्षांश की वजह से बनाया है। अब जो अपना मानक अक्षांश होता है इसके ऊपर अपन एक खड़ी रेखा ड्रॉ करते हैं और वो रेखा होती है 90 डिग्री की। तो यहाँ से जो है ये 90 डिग्री की लाइन में बना दूंगी और कहाँ तक ड्रॉ करनी है, ये जो अपन ने लंबी लाइन खींची थी इसको पूरा आगे तक यहाँ तक टच करवाना है। और इस पॉइंट को नाम दे दूंगी मैं पी, इसको नाम दे देते हैं सी। ये जो अपन ने लाइन रेखा ड्रॉ करी है ये 90 डिग्री की बनाई है और ये पॉइंट हो गया ए। अब इसके साथ इस डायग्राम का काम हो जाता है। इसके अंदर एक और चीज़ करनी है, ये जो बी डी है इतना चा ये खोलना है अपने को प्रकार बी डी के गैप का, इतना प्रकार खोलने के बाद में बिंदु ओ पर आना है और एक चाप काट देना है। ये मैंने एक चाप काट दिया, फिर बोलो एक आर्क ड्रॉ कर देना है। अब जो लाइन ये मानक अक्षांश वाली जा रही है ना, और जहाँ पर ये चाप इस मानक अक्षांश को काट रहा है वहाँ से मैं एक लाइन ड्रॉ कर दूंगी जो इस खड़ी रेखा के 90 डिग्री पर टच होगी। तो मैंने यहाँ से एक रेखा बना दी, वो इस वाले की तो 90 डिग्री पर है और इस चाप को भी काट रहा है। इसको मैंने नाम एफ दे दिया, इसको नाम ई दे दिया, तो ई एफ हो गया। इसके साथ ये वाला डायग्राम हो जाता है। अब इस डायग्राम के आधार पर अपन एक शंकु प्रक्षेप बनाएंगे। तो इसके अपने क्या करना है, पहले कुछ नहीं करना है, पहले एक सीधी लाइन खड़ी ड्रॉ कर देनी है। ये सीधी लाइन मेज़र की नहीं है, बिना मेजरमेंट की लाइन है, ठीक है। तो मैंने एक सीधी लाइन बना दी है। अब इसके अंदर सबसे पहले अपन मानक अक्षांश बना रहे होंगे। तो ये जो गैप है अपना सी से लेके पी तक का, जो अपन ने 90 डिग्री की लाइन बनाई है, इतना अपने को प्रकार खोलना है। तो मैंने बिंदु सी के ऊपर प्रकार रखा और इतना प्रकार ओपन कर लिया। आपको देखना है बिल्कुल भी मिस्टेक ना हो, तो ये मेरा एकदम एग्जैक्ट ओपन हो गया है। तो अब मैं क्या करूँगी, प्रकार को यहाँ पर रखकर और यहाँ पर जो है मैं एक आर्क बना दूँगी। तो मैंने यहाँ पर एक आर्क बना दिया, एक चाप काट दिया है। ये तो हो गया अपना 45 डिग्री वाला, यानी जो अपना मानक अक्षांश है उसके लिए बना है, ठीक है। अब अपने को विस्तार कहाँ से कहाँ तक का दिया है? जीरो से पिचहत्तर डिग्री, तो ये अपना पैंतालीस डिग्री हुआ है, तो अपने को पूरा जीरो से पिचहत्तर बनाना है। तो क्योंकि बोला है उत्तरी अक्षांश, उत्तरी अक्षांश में जीरो यहाँ पे होगा सबसे नीचे, फिर आएगा कितने के इंटरवल पे बनाना है, पंद्रह के पे, तो जीरो, फिर पंद्रह, फिर तीस, फिर ये पैंतालीस आ गया, ऊपर अपना साठ बन रहा होगा, फिर पिचहत्तर बन रहा होगा, तो जीरो से पिचहत्तर तक का तब बनेगा। और फिर ये अपना देशांतरी विस्तार देखेंगे। तो पहले अक्षांश बनाते हैं, अक्षांश के अंदर पैंतालीस डिग्री बन गया, बाकी कैसे बनाएंगे, तो वो अपने को ये जो बी डी का अंतराल दिख रहा है, इस बी डी के अंतराल तक फिर से अपने को प्रकार को खोलना है, एकदम बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है। ये पैंतालीस है तो दो ऊपर बिंदु लगा देंगे, यहाँ पर अपना साठ डिग्री का बनेगा और यहाँ से यहाँ पर अपना पिचहत्तर डिग्री का बनेगा। और तीन बिंदु अपन नीचे लगा देंगे, यहाँ पर अपना तीस डिग्री का बनेगा, यहाँ पर अपना पंद्रह डिग्री का बनेगा और यहाँ पर अपना जीरो डिग्री का बन रहा होगा। ठीक है, अब मेरे को प्रकार को यहाँ पे रखना है और जहाँ जहाँ मैंने बिंदु लगाए वहाँ वहाँ तक का प्रकार खोलना है। यहाँ तक का खोला मैंने और यहाँ पर क्या करूँगी, एक चाप बना दूंगी। यहाँ पर ये मैंने एक चाप बना दिया। इसी तरह से फिर से इसको यहीं पे रख के रखना है और प्रकार को और खोलना है कहाँ तक, जहाँ तक अगला बिंदु अपने निशान लगाया है। यहाँ तक मैंने प्रकार खोला और यहाँ मैंने फिर एक और चाप बना दिया। इसी तरह से नीचे जो तीन निशान लगाए वहाँ वहाँ तक खोलते जाएंगे और चाप बनाते जाएंगे। तो अभी ये तो अपने क्या बने हैं, अक्षांश बने हैं। ये पैंतालीस डिग्री हो गया, ये तीस डिग्री, पंद्रह डिग्री, जीरो डिग्री, साठ डिग्री और पिचहत्तर डिग्री। ये अपन ने किस बेस पे बनाए, जितना अपने को विस्तार दिया है, जीरो डिग्री से पिचहत्तर डिग्री का विस्तार दिया था तो अपन ने उतना बना लिया। अब अपने को देशांतर बनाने, लॉन्गिट्यूड्स बनाने, कहाँ से कहाँ तक, साठ डिग्री वेस्ट से साठ डिग्री ईस्ट तक, यानी साठ डिग्री पश्चिम से साठ डिग्री पूरब तक। तो अपन देशांतर कैसे बनाएंगे, अब अपन ने जो यहाँ पर ये चाप काटा और इस चाप के अंदर जो ये अक्षांशीय रेखा थी इसके ऊपर से ये जो लाइन ड्रॉ करी थी, इतनी लाइन का अपने को प्रकार खोलना है। तो मैं अपने प्रकार का बिंदु यहाँ पर रखकर और प्रकार को कितना खोल लूँगी, इस लाइन के जितना। तो मैंने इस लाइन के जितना ये प्रकार ओपन कर लिया है। अब जितना ये प्रकार का गैप है इस अपने को मानक अक्षांश पर आना है, यानी जो पैंतालीस डिग्री वाला अक्षांश बनाया था इस वाले अक्षांश पर आना है और यहाँ से पॉइंट्स लगा देने, किधर को, इस वाले अक्षांश के ऊपर। अब कितने पॉइंट लगाने हैं, क्योंकि साठ डिग्री वेस्ट से साठ डिग्री ईस्ट दिया है, तो यहाँ पर अपना बनेगा एक, फिर यहाँ बनेगा दो, फिर यहाँ बनेगा तीन, यहाँ बनेगा चार। चार चाप बन रहे होंगे पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल पर, पंद्रह, तीस, पैंतालीस और साठ। ठीक ऐसे इधर भी पंद्रह, तीस, पैंतालीस और साठ, यही बन रहे होंगे। अब क्या करना है, ये इधर निशान लगाने के बाद में जहाँ अपन ने प्रकार रख रखा था वहाँ से जहाँ जहाँ ये बिंदु लगाए हैं यहाँ पर, उसको टच करते हुए पूरे लास्ट वाले अक्षांश तक अपने को लाइन ड्रॉ कर देनी है। सेम इसी तरह से बाकी के लिए कर रहे होंगे तो ये बन गया पंद्रह का, ये बन गया तीस का, ये बन गया पैंतालीस का और ये बन गया साठ का। ठीक इसी तरह से इधर भी ये बन गया पंद्रह का, ये बन गया अपने तीस डिग्री का, नेक्स्ट वाला अपने यहाँ पे ये बन गया। तो देखो ये लाइंस छोटी रह गई तो मैं इनको फटाफट से पूरी कवर कर देती हूँ। तो ये अपना पैंतालीस डिग्री हो गया, ये अपना साठ डिग्री हो गया, ये अपना पिचहत्तर डिग्री हो गया। और क्योंकि उत्तरी अक्षांश है तो यहाँ मैं उत्तर लिख दूंगी। ये हो गया मेरे पास तीस डिग्री अक्षांश, ये हो गया पंद्रह डिग्री और ये हो गया ज़ीरो डिग्री। ये अपने देशांतर है, इनको नंबर देते हैं तो ये हो गया ज़ीरो डिग्री, ये हो गया पंद्रह डिग्री, ये हो गया तीस डिग्री, ये हो गया पैंतालीस डिग्री और ये हो गया साठ डिग्री। और क्योंकि इधर उत्तर होता है तो ये हो गया मेरा पूर्वी अक्षांश, इधर हो गया पंद्रह डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री और साठ डिग्री, ये हो गया पश्चिमी अक्षांश। तो यहाँ से इसी के साथ अपना साधारण शंकु प्रक्षेप समाप्त हो जाता है। किस तरह से बनाया, सबसे पहले अपन ने आर की वैल्यू निकाली। आर की वैल्यू कैसे निकालते हैं, आर का मतलब क्या हुआ, आर का मतलब हुआ गोले का अर्धव्यास, यानी पृथ्वी के गोले का अर्धव्यास। तो वो वैल्यू निकाली और वो वैल्यू कैसे निकालते हैं कि पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास बटे के अंदर जो निरूपक भिन्न का हर है वो लिखना है। जो भी वैल्यू आएगी उतने का अपने को प्रकार के अंदर चाप खोलना है और एक चाप बना देना है। फिर एक आड़ी लाइन और एक सीधी लाइन बनानी है। उसके अंदर सबसे पहले अपने को जो अंतराल दिया होगा उतना डिग्री का कोण बनाना है और लाइन ड्रॉ करनी है चाप को टच करने तक की। फिर जितना अपने को मानक अक्षांश दिया होगा उतनी एक और लाइन बनानी है। जो मानक अक्षांश होगा उसके ऊपर अपने को एक नब्बे डिग्री का कोण बनाना है जो पूरा जाके सीधी वाली लाइन को टच करेगा, ठीक है। फिर जो अपना ये बी और डी यानी जो अंतराल चाप के ऊपर जो अंतराल का गैप होगा बी डी, इतने गैप का चाप खोलना है, प्रकार खोलना है और अपने को यहाँ पर एक चाप काट देना है। यहाँ पर काटने के बाद में जो ये मानक अक्षांश है इस अक्षांश के ऊपर जहाँ ये चाप कट कर रहा है वहाँ से एक लाइन ड्रॉ करनी है। यहाँ पर इसका काम खत्म हो जाता है। फिर अपने को एक सीधी लंबी लाइन खींचनी होती है और इसके अंदर जो ये अपना मानक अक्षांश था यहाँ से अपन ने जो नब्बे डिग्री का कोण बनाया, ये वाला लाइन का गैप लेना है और यहाँ पर इस पॉइंट से लेके चाप काट देना है। ये हो गया अपना मानक अक्षांश। फिर जिस अंतराल के ऊपर बी डी के जिस अंतराल के ऊपर अपने को ये बनाने हैं तो उतने उतने अंतराल के मैंने पॉइंट्स लगा दिए जितना विस्तार का बनाना था। जीरो से पिचहत्तर बनाना था तो जीरो से पिचहत्तर तक के दो इसके ऊपर पॉइंट लगाए, तीन इसके नीचे लगाए और फिर मैंने चाप काट दिए। उसके बाद में अब अपने को देशांतर रेखाओं के लिए देशांतरी विस्तार बनाना था, तो ये जो अपना डिस्टेंस था एफ और ई वाला, इतना मैंने प्रकार खोला और जो ये अपनी ये वाली लाइन थी, कौन सी लाइन है ये, मानक अक्षांश वाली लाइन, इसके ऊपर इतना इतना डिस्टेंस के मैंने पॉइंट्स बना दिए। अब कितने पॉइंट्स बनाने कैसे पता चलेगा, विस्तार से पता चलेगा, साठ डिग्री वेस्ट से साठ डिग्री ईस्ट तक का। अब कितने अंतराल पर बनाने हैं, पंद्रह डिग्री के अंतराल पर, तो साठ में देखेंगे तो पंद्रह तीस पैंतालीस साठ चार चार बार होंगे। तो अगर मध्य वाला अपन जीरो डिग्री माने तो फिर पंद्रह तीस पैंतालीस और साठ डिग्री हो जाएगा, ठीक है, से इस तरफ हो जाएगा, ये पश्चिम का हो गया और ये पूर्व का हो गया। तो इस तरह से अपन बनाते हैं एक मानक अक्षांश वाला साधारण शंकु प्रक्षेप। तो इसी के साथ ये वाला वीडियो समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट वाले वीडियो में अपन पढ़ रहे होंगे दो मानक अक्षांशों वाला शंकु प्रक्षेप कैसे बनाते हैं। Thank you.